ठीक है जी, दोबारा से आपको चीज़ें दिखा देता हूँ कि हम क्या बनाने जा रहे हैं। ये आपका dashboard है, ठीक है। अब ये dashboard जो बना है इस शीट पर बना हुआ है, ठीक है। इस शीट पर हम pivot table जो है वो यूज़ करेंगे और उसको फिर हम इस dashboard की ज़रिए जो है हम ज़ाहिर करेंगे। जैसे मैंने अहमद पर क्लिक किया तो अहमद का डेटा आ गया, अली पर क्लिक किया अली का डेटा आ गया, ठीक है। इसी तरीके से मैं यहाँ से टाइमलाइन के ज़रिए मंथ्स चेंज करके भी डेटा चेक कर सकता हूँ। अब हम इसको करने जाएंगे कि आया इसमें कौन कौन से फार्मूले यूज़ हो रहे हैं और किस चीज़ को किस से हमने कनेक्ट करना है ताकि हमारे पास ये एक जो है वो dashboard बन के आ जाए और हम आसानी से अपने डेटा को यूज़ कर सकें, ठीक है। तो हम चलते हैं प्रैक्टिकल की तरफ। सबसे पहले मैं इसी चार्ट को जो है वो कॉपी कर लूँगा, इसी पर ही हम बनाएंगे। कंट्रोल ए करके कंट्रोल सी कर दिया मैंने। आप लोगों को इस तरह का चार्ट कॉपी पेस्ट करके बनाना पड़ेगा, मतलब आपने दो चार आठ दस रिकॉर्ड दे दिए, फिर उसी को कॉपी पेस्ट करके सॉर्ट करते हैं। जैसे असेंडिंग और डिसेंडिंग बताया था, तो ऊपर नीचे करके आप इस तरीके से सौ डेढ़ सौ दो सौ रिकॉर्ड जो है बना लें, फिर आप उसके ऊपर pivot table जो है वो यूज़ कर देंगे, ठीक है जी। मैंने इसको कॉपी कर लिया, मैं नई फाइल ओपन कर लेता हूँ। यहाँ से मैंने कंट्रोल एन कर दिया। कंट्रोल एन करने के बाद उम्मीद है आप लोगों को नज़र आ रहा होगा, यहाँ पर मैं कंट्रोल we कर देता हूँ, ये चार्ट मेरे पास यहाँ पर आ गया, ठीक है। देखिए यहाँ पर मेरे पास एक ही शीट है। अब इस चार्ट के किसी भी हिस्से पर रखकर, ठीक है, चार्ट से बाहर नहीं रखूँगा, चार्ट के अंदर किसी भी कॉलम पे किसी भी सेल पे मैं कर्सर रख के मैं जाऊँगा इंसर्ट में। कहाँ जाऊँगा? इंसर्ट में जाऊँगा। यहाँ से देखें आपके पास सबसे पहला फंक्शन आ रहा है pivot table का। किस चीज़ का आ रहा है? pivot table आ रहा है, ठीक है। इस pivot table पे मैं क्लिक करूँगा, आपको कुछ भी नहीं करनी, ये खुद ही रेंज सेलेक्ट करेगा, सिर्फ ओके कर देना है। ये pivot table आपके बन गया, ठीक है, pivot table बन गया। अब ये दूसरी शीट पे बना है, पहली शीट पे हमारा वो डेटा ऑलरेडी मौजूद है, ठीक है। तो हम अब यहाँ से चीज़ों को मैनेज करेंगे, देखते जाएं कि करना क्या क्या है। मैंने pivot table पे सबसे पहले मैं ले लूँगा कस्टमर नेम, ठीक है। कस्टमर नेम को मैं रख दूंगा फ़िल्टर में, क्योंकि हमें कस्टमर नेम के जो है वो हिसाब से चाहिए डेटा, तो मैं इसको फ़िल्टर में रख लूँगा। अच्छा, जिस चीज़ में वैल्यूज़ हों, यानी कि क्वांटिटी है या अमाउंट है, उसको मैं रखूँगा, अमाउंट को रखूँगा मैं वैल्यू के अंदर। कहाँ रखूँगा? वैल्यू के अंदर, ठीक है। अब यहाँ से या तो मैं आइटम नेम ले लूँ या मैं कंपनी नेम ले लूँ। मैं कंपनी नेम ले लेता हूँ ताकि मुझे पता चले कि कौन सी कंपनी के कितने कार्ड किस कस्टमर को हमने दिए हैं, ठीक है। तो मैं कंपनी को लेकर मैं रख दूंगा रो पे। कहाँ पे रखूँगा?
रोज़ में, ठीक है। अब ये आपके सामने एक चीज़ आ गई है, इसको देखते जाएं। मैं यहाँ पर कहीं पर क्लिक कर लूँगा, ठीक है। क्लिक करने के बाद अच्छा, इसको मैं यहाँ पर मैंने क्लिक किया, इस पर राइट क्लिक करूँगा। अब हमने रकम शो नहीं करानी है, ठीक है। ये अमाउंट आ रही है, हमने इसको लाना है परसेंटेज में। किस में लाना है? परसेंटेज में लाना है। तो इसके ऊपर मैं करूँगा राइट क्लिक और यहाँ से देखें ये शो वैल्यू एज क्या आ रहा है, शो वैल्यू एज पर जाकर मैं इसको कर दूंगा परसेंटेज ऑफ कॉलम टोटल। इस पर क्लिक करूंगा, देखें ये परसेंटेज की शेप शक्ल में आ गया आपके पास। फिर इसके ऊपर राइट क्लिक करूंगा, नंबर फॉर्मेट, कहाँ पर जाऊंगा? नंबर फॉर्मेट पे जाऊंगा। यहाँ से जो डेसिमल आ रहा है प्लेसेस, इसको मैं ज़ीरो कर दूंगा ताकि मेरे पास सिर्फ परसेंटेज रह जाए, ठीक है। अब एक चीज़ और मैं ले लूँगा ताकि मुझे पता चले कि जी कितने परसेंट में से छब्बीस परसेंट हुआ है। ये यहाँ पर रखकर मैं एक फार्मूला लगाऊंगा इक्वल, ठीक है। अब अगर इक्वल करके मैं इस पर डायरेक्ट आ जाता हूँ तो यहाँ पर pivot table का डेटा आ जाएगा, मुझे ये नहीं लाना है, ठीक है। मैं क्या करूँगा, सिंपल इक्वल और इस सेल की इस सेल का नंबर दे दूंगा। क्या है ये? B sorry equal one minus B four. क्या है सेल का नंबर? बी फोर, ठीक है। इंटर कर दूंगा तो ये मुझे बता रहा है कि जी हंड्रेड में से छब्बीस परसेंट निकल गया तो चौहत्तर परसेंट मेरे रह गया टारगेट, ठीक है। इसको मैं ड्रैग कर दूंगा, ये आपके यहाँ पर आ गया। अब ये चार चीज़ें हमारे पास हैं। मैं शीट के नीचे क्लिक करूँगा, यहाँ से मैं जाऊँगा इंसर्ट में, ठीक है। इंसर्ट में जाकर यहाँ पर आपके सामने एक चार्ट आपको नज़र आ रहा होगा, पाई चार्ट। कौन सा चार्ट है ये? पाई चार्ट पे जाऊँगा और two D two D pie chart ले लूँगा। थ्री डी में थोड़ा सा प्रॉब्लम होगी आपको, ठीक है। Two D pie chart pie chart मैंने ले लिया, एक ब्लैंक हिस्सा आपके सामने आ गया है, ठीक है। अब मैं जो है वो दोबारा जाऊंगा इसके डिज़ाइन में। कहाँ पर? डिज़ाइन में जाऊंगा, यहाँ से जाऊंगा सिलेक्ट डेटा। कहाँ पर? सिलेक्ट डेटा पर जाऊंगा। सिलेक्ट डेटा पर मैं यहाँ से ऐड डेटा कर दूंगा, ऐड। इस पर मैंने सीरीज़ नेम जो आ रही है इस पर कुछ भी नहीं करना। सीरीज़ वैल्यू पे आके मैं जस्ट वन कॉमा वन ये टाइप कर दूंगा, ठीक है। अगर मुझे इसके ज़्यादा हिस्से चाहिए तो मैं वन वन करता जाऊंगा, फिर ज़्यादा हिस्से आ जाएंगे, लेकिन मैं सिर्फ दो हिस्सों पर ही काम करूंगा, ठीक है, ताकि आपको काम आसान लगे, ज़्यादा मुश्किल ना हो। इसको मैं ओके कर दूंगा। ये देखें ये दो हिस्से हो गए आपके चार्ट के। इसको मैंने ओके कर दिया। अब यहाँ से ये चार्ट टाइटल और ये जो चीज़ें हैं इनको मैंने गायब करना है तो यहाँ प्लस में जाऊँगा, देखें चार्ट टाइटल पर क्लिक करूँगा, ये गायब हो गया। लेजेंड्स पर क्लिक करूँगा, वो लेजेंड्स भी आपके गायब हो गए, ठीक है। अब मैं इसकी साइज़ थोड़ी सी छोटी कर दूँगा जितनी मुझे चाहिए। ये साइज़ छोटी की और मैंने इसको यहाँ पर जो है वो रख दिया, ठीक है। अब इसी पर क्लिक है हमारे बॉर्डर पे, फॉर्मेट में जाकर मैं इसको नो फिल कर दूंगा और आउटलाइन को भी नो फिल कर दूंगा। ये आपके जो बॉर्डर हैं ये ख़त्म हो गए। अब मैं सिंपल चार्ट पर क्लिक करूंगा, ठीक है। चार्ट पर क्लिक करने के बाद मैं राइट क्लिक करूंगा, फॉर्मेट डेटा सीरीज़ पे चला जाऊंगा। कहाँ पे? फॉर्मेट डेटा सीरीज़ पे मैं चला गया। यहाँ से मैंने ये चीज़ ले ली, इसका मैंने ले लिया फिल कलर, ठीक है। और फिल कलर मैंने यहाँ से कर दिया, कोई भी कर सकता हूँ, मैं रेड कर लेता हूँ, ठीक है। ये पूरा चार्ट मेरा रेड कलर का हो गया। मैं नीचे क्लिक कर दूंगा, इसको मैं बल्कि बंद कर दूंगा ताकि आपको चीज़ें नज़र आएँ। थोड़ा सा मैं इसको छोटा कर लेता हूँ, नज़र आ रहा है ना, ठीक है। अब इस पर क्लिक करता हूँ मैं, इस पर क्लिक करने के बाद मैं कंट्रोल सी कर लेता हूँ और नीचे शीट पर क्लिक करने के बाद कंट्रोल we कर लेता हूँ और इसको मैं उठाकर इसके बॉर्डर से पकड़ के मैं इसको उठाकर यहाँ पर रख देता हूँ, ठीक है। फिर शीट पर क्लिक करता हूँ, फिर कंट्रोल we कर देता हूँ और इसको मैं उठाकर यहाँ पर रख देता हूँ। फिर शीट पर क्लिक करता हूँ, फिर कंट्रोल we कर देता हूँ और ये मेरा लास्ट जो है वो, ये कहाँ चला गया, ये मेरा लास्ट जो है वो चार्ट यहाँ पर आ गया, ठीक है। मैं इसको जो है वो इस तरीके से सेट कर देता हूँ, ठीक है जी। अब अगर इनको मैंने जो है वो बराबर करना है तो थोड़ा सा इसको जो है मैं सीधा रख के सबको कंट्रोल के साथ सिलेक्ट कर लूँगा, फॉरवर्ड में जाऊँगा और यहाँ से आ, ये मेरे पास फंक्शन है अलाइन ऑब्जेक्ट का, इसको हॉरिजॉन्टल जो है वो डिस्ट्रीब्यूट कर दूंगा ताकि ये बराबर हो जाए, इनमें फासला बराबर हो जाए, और डिस्ट्रीब्यूट वर्टिकली कर दूंगा ताकि ऊपर नीचे भी ना हो, ये चार्ट मेरे पास बराबर यहाँ पर रहें, ठीक है। अब मैंने करना है इस चार्ट पर क्लिक, ठीक है। इस पर मैं करूँगा राइट क्लिक, सॉरी, यहाँ से मैं जो है वो डेटा ले लूँगा पहले, एक मिनट, ये देखिए चार्ट पर मैंने क्लिक किया, राइट क्लिक किया, ठीक है। राइट क्लिक करने के बाद सिलेक्ट डेटा, क्या करूँगा, सिलेक्ट डेटा पर जाऊँगा और यहाँ से मैं कर दूँगा एड डेटा। एड डेटा में जाकर सीरीज़ नेम, सीरीज़ नेम पर मैं डायरेक्टली यहाँ पे ये जैज़ पर क्लिक कर दूंगा, सीरीज़ नेम आ गई। इस सीरीज़ वैल्यू को मैं हटा दूंगा, यहाँ से क्या कर दूंगा, ये हटाकर फिर मैं यहाँ पर इन दोनों को दोनों को सिलेक्ट कर लूँगा, ठीक है। सिलेक्ट करने के बाद मैं कर दूंगा ओके, क्या कर दूंगा, ओके कर दूंगा और इसको मैं कर दूंगा ओके, ठीक है। ओके करने के बाद मैं राइट क्लिक करूंगा, चेंज सीरीज चार्ट टाइप, क्या आ रहा है, चेंज सीरीज चार्ट टाइप, इस पर क्लिक करूंगा और ये देखें ये जैज़ पाई आ रहा है, इस पर मैंने क्लिक कर दिया। सिर्फ इस टिक को मैंने क्लिक किया और ओके कर दिया। अब देखें आपका चार्ट चेंज हो गया, चेंज हो गया, ठीक है जी। अब मैं क्या करूंगा, सिर्फ इस पर डबल क्लिक करूंगा, ये जो ब्लू वाला एरिया आ रहा है इस पर डबल क्लिक करूंगा तो ये दोबारा फॉर्मेट डेटा पॉइंट आपके पास आ जाएगा। आप इससे फिल कलर में जाएं, इसको कर दें नो फिल, क्या कर देंगे, नो फिल, ठीक है। अब मैं नीचे वाले हिस्से पर डबल क्लिक करूंगा, करना आपने डबल क्लिक है, सिंगल क्लिक से ये काम नहीं करेगा। यहाँ से देखें कलर मैं ले लूँगा इसका ये वाला वाइट बैकग्राउंड, ठीक है, और इसकी मैं ट्रांसपेरेंसी कर दूंगा फिफ्टीन परसेंट, कितनी, फिफ्टीन परसेंट ट्रांसपेरेंसी मैं इसकी कर दूंगा, ठीक है जी। उसके बाद मैं इस टेबल का जो है वो कलर पहले, इस चार्ट का कलर पहले मैं चेंज कर लेता हूँ। सॉलिड कलर में जाकर मैं इसको दे दूंगा जी येलो कलर, ठीक है, येलो कलर मैंने दे दिया। बॉर्डर में जाकर नो फिल कर दिया, सॉरी, ठीक है। अब इस पर राइट क्लिक करूंगा, राइट क्लिक करने के बाद सिलेक्ट डेटा, सेम वही प्रोसेस करना है लेकिन थोड़ी सी चीज़ें चेंज होंगी। ऐड, ऐड में अब देना है आपने टेलीनोर, ठीक है, और यहाँ पर आकर आपने देना है इस वैल्यू को, ठीक है। इस दोनों वैल्यू को आप सिलेक्ट करेंगे, ओके कर देंगे, यहाँ से ओके कर देंगे इसको। अब इस पर राइट क्लिक करेंगे, चेंज सीरीज चार्ट टाइप, और यहाँ से टेलीनोर पर क्लिक कर दिया, ओके कर दिया, ठीक है। ये चार्ट भी आपका इसी तरीके से आ गया।
इसके भी आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, डबल क्लिक, ठीक है, और फिल में चले गए, यहाँ से नो फिल, और इस पर डबल क्लिक करेंगे और यहाँ से आ जाएंगे आप इस वाइट कलर पे और ट्रांसपेरेंसी आप रखेंगे फिफ्टीन परसेंट, ठीक है जी। अब हम आ जाते हैं तीसरे चार्ट पर। इसका हम कलर चेंज कर देंगे, पहले सॉलिड कलर, कलर हम इसका रख लेते हैं जी ब्लू, ठीक है, ब्लू कलर हमने रख दिया। सेम इस पर भी हम सिलेक्ट डेटा, ऐड डेटा, और यहाँ से हम ले लेंगे यूफोन, ठीक है जी, और सीरीज़ वैल्यू में हम जो है वो इन दोनों यूफोन की वैल्यूज़ को ले लेंगे, ओके कर देंगे, ठीक है, इसको भी ओके कर देंगे। ओके करने के बाद यहाँ पर राइट क्लिक करेंगे, चेंज सीरीज़ चार्ट टाइप, यहाँ से यूफोन पर मैंने क्लिक कर दिया, ओके कर दिया, ठीक है। इस पर मैंने डबल क्लिक किया और यहाँ से इसको मैं नो फिल कर दूँगा और ये जो नीचे वाला कलर है इस पर मैं डबल क्लिक करूँगा और यहाँ से ये कलर सेलेक्ट कर लूँगा और इसकी भी ट्रांसपेरेंसी मैं पंद्रह परसेंट रखूँगा, ठीक है जी। अब ये मेरा चार्ट आ गया, इसका मैं कलर कोई और ही कर देता हूँ। फिल में जाकर मैं ग्रीन कलर इसको दे देता हूँ, ठीक है, और यहाँ से राइट क्लिक करूँगा, सिलेक्ट डेटा, ऐड डेटा, और अब मैं ले लूँगा जोंग को और यहाँ से मैं इसको ये जो इसकी वैल्यूज़ हैं ये ले लूँगा, ठीक है, और कर दूँगा ओके, इसको भी कर दूँगा ओके। अब इस पर दोबारा राइट क्लिक करूँगा, चेंज सीरीज़ चार्ट टाइप। ये बार बार चीज़ें इसलिए आ रही हैं ताकि आपको समझ में आ जाएं। इस पर मैं टिक कर दूंगा, ओके कर दूंगा, ठीक है, और यहाँ पर डबल क्लिक करने के बाद मैं कर दूंगा नो फिल, और यहाँ पर डबल क्लिक करने के बाद मैं ले लूँगा वाइट कलर और ट्रांसपेरेंसी वही फिफ्टीन, ठीक है जी। इसको ज़रा ऑफ कर दें, किसका है ये,
आवाज़ कम करो जरा।
थोड़ा सा मैं आपको इसको हटा देता हूँ, ठीक है। और यहाँ पे देखें अब आपका चार्ट काम करेगा। अगर आप यहाँ से इसको चेंज करेंगे, जैसे अली है, मैं अली पर क्लिक करता हूँ, देखें चार्ट चेंज हुआ, ठीक है। या काशिफ पर क्लिक करता हूँ, ओके करता हूँ, तो चार्ट चेंज हो रहा है, वैल्यूज़ भी चेंज हो रही है, यानी कि हमारा काम यहाँ तक सही हो गया, ठीक है। अब
इंसान के फ़ोन में।
यहाँ पर देखें ये हमारा जैज़ है, टेलीनोर, यूफोन और जोंग। तो मैं जो है वो इनकी परसेंटेज भी दे दूंगा और इनके नाम भी लिख दूंगा। सबसे पहले मैं इंसर्ट में जाऊंगा, इंसर्ट में जाने के बाद मैं ले लूँगा टेक्स्ट बॉक्स, ठीक है, टेक्स्ट बॉक्स ले लिया और यहाँ पर रखकर मैंने इसको लिखा जी, बल्कि इसको ऊपर रख लेता हूँ मैं, ठीक है, थोड़ा सा चार्ट में बड़ा कर देता हूँ। ये टेक्स्ट बॉक्स ऊपर रख दिया मैंने इसको। यहाँ पर मैंने क्लिक किया, देखें ये कर्सर इसके अंदर आया हुआ है। मैं फार्मूला बार पे क्लिक करूँगा, इक्वल, और यहाँ से मैं जैज़ पर क्लिक कर दूँगा, ओके कर दूँगा, तो ये यहाँ पर जैज़ लिखा हुआ आ जाएगा, ठीक है। इसको मैं होम में जाकर, बल्कि नहीं पहले होम में नहीं जाता, मैं इसी की कॉपीज़ बना लेता हूँ कंट्रोल के साथ, ठीक है। मैं सबके ऊपर जो है वो रख दूंगा इसको। अब मैं आ जाऊंगा इसके ऊपर और यहाँ से इसको कर दूंगा फोर के बजाय फाइव, क्योंकि टेलीनोर फाइव पर है तो ये फाइव आ जाएगा यहाँ पर। इस पर क्लिक करूँगा, फोर के बजाय रख दूंगा सिक्स, ये यूफोन आ जाएगा और इस पर क्लिक कर दूंगा और यहाँ रख दूंगा सेवन। ये देखें ये जो आपके पास आ रही हैं Jazz four five six seven, आपके पास सेल्स के नंबर आ रहे हैं, ठीक है। इंटर करूंगा तो यहाँ पर ये चीज़ें आ गई। होम पे गए, अब मैं जैज़ को सेट करूंगा पहले। होम पे गए, इसको मैं बीच में ले आऊँगा, कलर बड़ा, साइज़ बड़ी कर दूंगा, कलर मैं इसका वही रखूँगा जो मेरे चार्ट का कलर है, ठीक है, ताकि कलर वेरिएशन में भी आपका चीज़ बना रहे। इसी तरीके से टेलीनोर पे आऊँगा, होम पे साइज़ बढ़ा दूंगा, बोल्ड कर दूंगा और इसका मैं कलर रखूँगा येलो, ठीक है, और इसको मैं थोड़ा सा बढ़ा दूंगा। यहाँ से यूफोन पे मैं आ गया, होम पे चला गया, इसका कलर मैं कर दूंगा ब्लू और साइज़ बढ़ा दूंगा, ठीक है, बोल्ड कर दूंगा और यहाँ से मैं सेटिंग फिर इसकी कर लेता हूँ अपनी, ठीक है। उसके बाद जोंग पे मैं आ जाऊँगा, होम पर चला जाऊँगा, यहाँ से इसको मैंने बीच में ले आया, बोल्ड कर दिया, सॉरी साइज़ बढ़ा दी, बोल्ड कर दिया और कलर मैं इसका कर दूंगा ग्रीन, ठीक है। अब ये देखें चार चार्ट आपके पास आ गए यहाँ पर। अब एक चीज़ और मैं करूँगा, टेक्स्ट बॉक्स में ले लूँगा दोबारा टेक्स्ट बॉक्स लेने के बाद मैं यहाँ पर इसे ड्रा करूँगा और यहाँ फार्मूले में रखकर इक्वल, अगर मैं इसको लूँगा तो pivot table आ जाएगा, मुझे ये नहीं चाहिए, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, मैं टेक्स्ट बॉक्स पर क्लिक करूँगा, यहाँ फार्मूले पे क्लिक करके इक्वल और बी फोर दे दूँगा। क्या दे दूँगा, बी फोर करके इंटर करूँगा तो देखें इसकी परसेंटेज यहाँ पर लिखी हुई आ गई, ठीक है। इसी को मैं सेम जो है वो कॉपी करता जाऊँगा कंट्रोल की मदद से और मैं हर एक के सामने रखता जाऊँगा, ठीक है। और यहाँ पर इस पर क्लिक किया मैंने, बी फोर के बजाय बी फाइव कर दिया, ठीक है, तो टेलनोर की परसेंटेज आ गई। यहाँ पे बी सिक्स कर दिया तो यूफोन की परसेंटेज आ गई। यहाँ पर बी सेवन कर दिया तो जोंग की परसेंटेज आ गई। अब मैं इनकी सेटिंग दोबारा से, जैसे उनको मैंने एडिट किया था, सेंटर, ठीक है, बोल्ड, और थोड़ी सी इसकी साइज़ भी बढ़ा दूंगा और कलर भी इनका मैं कर दूंगा सेम, ठीक है जी। साइज़ बढ़ाई, बोल्ड कर दिया, कलर चेंज कर दिया और सेंटर कर दिया, ठीक है। अब देखें यहाँ से जैसे मैं इस पर क्लिक करूँगा, अली पे क्लिक करूँगा, ओके करूँगा, चार्ट चेंज हुए और आपकी परसेंटेज यहाँ पे भी चेंज, यहाँ पर भी चेंज हो गई, ठीक है। यहाँ पर क्लिक करूँगा मैं काशिफ पे, ओके करूँगा तो ये हमारा चार्ट यानी कि सही तरीके से काम। देखिए अब यहाँ तक हमारा चार्ट बन गया। अब हमने इन चीज़ों को थोड़ा सा मैनेज करना है, ठीक है। यहाँ पर मैं करूँगा राइट क्लिक, ठीक है, और राइट क्लिक करने के बाद सॉरी मैं सिंपल क्लिक करूँगा और इंसर्ट में जाऊँगा। कहाँ जाऊँगा? इंसर्ट में जाकर यहाँ पर आपको एक चीज़ नज़र आएगी, स्लाइसर। क्या नज़र आ रही है? स्लाइसर, ठीक है। जैसे मैंने स्लाइसर पर क्लिक किया तो यहाँ से मैं कस्टमर नेम को मैं ओके कर दूंगा और यहाँ से मैं इसको ओके कर दूंगा। ये कस्टमर नेम मेरे यहाँ पर आ गए, ठीक है। अब देखिए यहाँ से मैं क्लिक कर रहा हूँ नेम पर तो आपका चार्ट काम कर रहा है, कर रहा है जी काम, ठीक है। अब इसको मैं थोड़ा सा चेंज करता हूँ। देखें राइट क्लिक करूँगा मैं इसके ऊपर और मैं चला जाऊँगा साइज़ एंड प्रॉपर्टीज़ पर। ये साइज़ एंड प्रॉपर्टीज़ आ गई। मैं क्लिक करूँगा पोजीशन एंड लेआउट और यहाँ से नंबर ऑफ़ कॉलम्स मैं बढ़ा दूँगा, तीन कॉलम्स पे मैं इसको ले लूँगा क्योंकि मैं ज़्यादा लंबा मुझे नहीं चाहिए तो मैं इसको छोटा बनाऊँगा, ठीक है। और यहाँ से मैं इसको यूँ सेट कर देता हूँ इसकी साइज़, ताकि ये मुझे जो है वो ठीक है जी, अब नाम सारे आ रहे हैं, इसको मैं रख दूंगा यहाँ पर और यहाँ से मैं इसको कर दूंगा क्लोज। देखें जैसे मैं क्लिक करूँगा आपका चार्ट चेंज हो रहा है। ठीक है, सब चीज़ आ रही है। एक चीज़ और हम कर लेंगे, यहाँ पर क्लिक करेंगे, दोबारा मैं इंसर्ट में जाऊँगा या एनालाइज पे, इंसर्ट या एनालाइज किसी पे भी चले जाएं, आपके पास आएगा इंसर्ट टाइमलाइन। पहले हमने इंसर्ट स्लाइसर किया था, अब आप करेंगे इंसर्ट टाइमलाइन। टाइमलाइन पे क्लिक करूँगा, यहाँ पे देखें ये डेट आ रही है, डेट पर मैंने क्लिक किया, ओके कर दिया और ये स्लाइसर मेरे पास यहाँ पर आ गया। ठीक है, मैं इसकी साइज़ सेट कर देता हूँ इन दोनों की ताकि ये बराबर साइज़ के रहें। ठीक है, और इसको मैं थोड़ा सा बीच में यहाँ पर लाकर सेट कर देता हूँ इस तरीके से। ठीक है जी, इस तरीके से मैंने इसको सेट कर दिया। इसको सेट करने के बाद एक चीज़ मैं और करूँगा, यहाँ पर देखें एक फार्मूला हम लगाएंगे। पहले मैं इनको कर लेता हूँ ग्रुप, क्या कर लेता हूँ, ग्रुप बना देता हूँ इन सब का, ताकि अगर हमें इनको आगे पीछे करना पड़े तो ये हिल जुल ना जाएं, बल्कि एक ही जगह पर अपने मौजूद रहें। ठीक है, तो इनको मैंने सेलेक्ट किया, फॉर्मेट में चला गया और यहाँ से मैंने इसको ग्रुप बना दिया। ग्रुप बनाने के बाद अब मैं इसको मतलब उठाकर उठाकर मैं आगे पीछे ले जा सकता हूँ। ठीक है, तो इसको मैं थोड़ा सा नीचे कर लेता हूँ और यहाँ पर ये दो टेक्स्ट बॉक्स मुझे थोड़ा सा ऊपर नज़र आ रहे हैं, तो मैं फॉर्मेट में जाकर इनको अनग्रुप करता हूँ। अनग्रुप करने के बाद मैं इनकी सेटिंग कर लेता हूँ ताकि ये बराबर रहें। ठीक है, चीज़ें मैनेज करनी होती हैं, इनको भी मैं देख लेता हूँ कहीं ऊपर नीचे तो नहीं है ये। ठीक है, इस तरीके से तकरीबन बराबर है। जेस थोड़ा सा नीचे है तो मैंने कर दिया ऊपर। अब मैं यहाँ पर ये इनको सेलेक्ट करके और ठीक है, दोबारा मैं इनका ग्रुप बना दूंगा। ये मैंने इनको ग्रुप बना दिया। अब अगर मैं इसको उठाकर कहीं भी ले जाऊंगा तो ये हिले जुलेंगे नहीं, बल्कि एक ही जगह पर रहेंगे। ठीक है, तो मैं बिल्कुल इसके इंटर कर देता हूँ इनको इनको थोड़ा सा मैं नीचे कर देता हूँ ताकि मुझे ऊपर भी कुछ और करना है। मैं चार्ट को थोड़ा सा और नीचे ले आऊँगा। ठीक है, कोशिश करूँगा ये मेरे यहाँ बीच में रहें।
इस तरीके से। अब यहाँ पर एक फार्मूला मैं लगाऊंगा, फार्मूला नोट कर लीजिएगा, equal quotation cell cell space two space colon quotation close and sorry and, और इसकी मैं ये इस सेल की वैल्यू दे दूंगा, ठीक है, बी वन करके मैं इसको कर दूंगा इंटर। अब देखिए क्या आ रहा है, सेल टू काशिफ, के काशिफ को हमने कितने कार्ड सेल किए, ठीक है। जैसे मैं यहाँ से अली करूँ, अहमद करूँगा तो यहाँ पे आ जाएगा सेल टू अहमद। अब यहाँ पर एक और मैं इंसर्ट टेक्स्ट बॉक्स कर लूँगा, यहाँ से मैं एक टेक्स्ट बॉक्स ले लेता हूँ और इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ से मैं क्लिक करूँगा और इक्वल प्रेस करके इस सेल को मैं इसको सिलेक्ट करने के बाद मैं ओके कर दूंगा। देखें यहाँ पर ये सेल टू अहमद यहाँ आ गया। अब इसको मैं सेट कर लेता हूँ यहाँ से बोल्ड सेंटर और थोड़ी सी और साइज़ बढ़ा दूंगा, ठीक है जी। अब मैं एक चीज़ और करूँगा, व्यू में चला जाऊँगा और व्यू में जाने के बाद ये जो ग्रिड लाइंस हैं इनको मैं ख़त्म कर दूंगा। देखें ये पूरी शीट आपकी बगैर ग्रिड लाइंस के आ गई। अब यहाँ से आप देखें ये चार्ट आपका काम कर रहा है, ठीक है जी। यहाँ से भी काम कर रहा है। अगर आप मंथ्स पर क्लिक करेंगे तो मंथ्स पर भी ये काम कर रहा है। इस तरीके से आप टाइमलाइन को भी आप चेक कर सकते हैं, ठीक है। एक चीज़ मैं और करूँगा, ये थोड़ा सा अजीब लग रहा है, मैं इसको मज़ीद थोड़ा सा खूबसूरत बनाऊँगा। कहाँ पे, इंसर्ट में जाके इलस्ट्रेटर में जाके ये आपके शेप शेप्स में जाऊंगा और यहाँ से ये राउंडेड रेक्टेंगल ले लूँगा एक और इसके ऊपर मैं ड्रा कर दूंगा, ठीक है। इसके ऊपर ड्रा करने के बाद इसके ऊपर राइट क्लिक करूंगा और यहाँ से इसको सेंड टू बैक कर दूंगा। राइट क्लिक करने के बाद फॉर्मेट शेप कर दूंगा इसको। इसका कलर मैं चेंज कर लेता हूँ, इसका कलर मैं रख देता हूँ ये, ठीक है। और इसकी लाइन का कलर मैं नो लाइन कर देता हूँ। अगर मुझे थोड़ी सी ट्रांसपेरेंसी करनी है तो मैं ट्रांसपेरेंट भी इसको बना सकता हूँ, ठीक है जी। इसको मैं क्लोज़ कर देता हूँ। अब देखें ये शीट पूरी आपके पास जो है वो पूरा dashboard बनकर आ गया। आप यहाँ पर अहमद पर क्लिक करेंगे, अहमद का डेटा आ गया। अली पर क्लिक करेंगे, अली का डेटा आ गया। हसनैन पर क्लिक करेंगे, हसनैन का डेटा। खान पर क्लिक करेंगे, खान का। इसी तरीके से आप मंथ वाइज भी इनको देख सकते हैं। आ गया जी समझ में? थोड़ा इस तरफ हो जाए, आप वीडियो में आ रही होंगी। ठीक है, बनेगा, बनाना शुरू करें। मैं फिर जो है वो आप लोगों की हेल्प करता हूँ इंशाल्लाह। ठीक है सर, इसको क्लोज़ कर दें अभी आप वीडियो को, और मैं इसको भी क्लोज़ कर देता हूँ।